Hello students, welcome to team IELTS Dream. और आज हम इस वीडियो में जो कल हमारा एग्ज़ाम हुआ है 23 सितंबर को, उसका पूरा रिव्यू देने वाले हैं कि एग्ज़ाम कैसा था। और सबसे पहले हम बात कर लेते हैं राइटिंग टास्क वन की, जो एकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए था। उसमें पाई चार्ट्स आया था एज़ पर दी प्रेडिक्शंस। दो पाई चार्ट्स थे, कॉम्बिनेशन हमारा जो टास्क था वो आया था, जिसमें दो उन्होंने पाई चार्ट्स पूछे थे और उसको आंसर करना था। और इसी के साथ जो टास्क टू है उसकी स्टेटमेंट ये है आपके सामने। Once children start school, teachers have more influence than parents on their intellectual and social development. Do you agree or disagree? कि एक बार जब बच्चा स्कूल जाना शुरू कर देता तो उसकी इंटेलिजेंस पर और उसकी सोशल डेवलपमेंट पर भी, वो कैसे बात कर रहा है, कैसे वो रह रहा है, कैसा वो पर्सन बन रहा है, उस पर उसके टीचर्स का ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है, टीचर्स का ज़्यादा अफेक्ट होता है उसके पेरेंट्स से ज़्यादा। तो क्या आपको आ, लगता है आप इस चीज़ से अग्री हो या डिसअग्री हो? तो ये हमारा पूरी स्टेटमेंट थी। और मैं बता दूं कि ये जो स्टेटमेंट है काफ़ी बार एग्ज़ाम में रिपीट हो चुकी है। तो let's talk about the writing task for a journal. जो जर्नल के स्टूडेंट है उनके टास्क वन में फॉर्मल लेटर आया था, जिसमें उन्होंने एक मैनेजर को लिखना था रिगार्डिंग दी कस्टमर सर्विसेज। और वहीं टास्क टू की स्टेटमेंट थी cooking still to be added in school curriculums or not, कि जो कुकिंग है उसको करिकुलम में ऐड करना चाहिए आज भी या नहीं। तो ये थी टास्क टू की statement for the general students. Let's talk about the reading passages. हमारे पास तीनों पैसेजेस के नेम हमने लिखे हुए हैं। अहेड ऑफ टाइम पहला पैसेज था, fashion industry and bright spark, ये तीनों थे। और जो ओवरऑल लेवल था रीडिंग का वो ईजी टू मॉडरेट था। और जो हमारा जो थर्ड पैराग्राफ था वो थोड़ा मॉडरेट था। जो पहले दो थे वो ठीक थे, लेकिन जो टास्क जो पैसेज थ्री था उसमें बच्चों को काफ़ी टाइम लगा उसको सॉल्व करने के लिए। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि जो रीडिंग है वो ईजी टू मॉडरेट थी, जैसे कि आपको पहले ही प्रेडिक्शन में हमने बता दिया था। तो क्वेश्चन टाइप्स की बात करते हैं तो ट्रू फॉल्स आए थे, ठीक है, फिलअप्स थे, एमसीक्यूज थे, सेंटेंस एंडिंग थे and which paragraph contain information, ये सारे क्वेश्चन टाइप आए थे, ठीक है। और इसी के साथ अगर listening की बात की जाए तो कल के एग्ज़ाम में जो listening थी उसकी स्पीड थोड़ी सी ज़्यादा थी, तो इसलिए जो listening वो भी ईजी टू मॉडरेट थी। और जो क्वेश्चन टाइप थे वो थे fill ups, MCQ, matching information and fill ups. और पार्ट थ्री के अभी तक किसी स्टूडेंट्स ने हमें नहीं बताए, तो वो हम आपको जल्द ही बता देंगे। तो ठीक है, तो ये था हमारा एग्ज़ाम का रिव्यू। अगर आप इसके जो रीडिंग और listening के आंसर्स अगर आपको चाहिए तो you can follow this channel. और क्योंकि हम जल्दी ही हमारे जो क्वेश्चन के आंसर्स हैं उसको अपलोड करने वाले हैं, ठीक है। Thank you so much for watching this video and follow for more videos like this.